नमस्कार दोस्तों, स्टॉक स्पेसिफिक एनालिसिस में आज बात करेंगे एक टो, टो, टोबैको से बनाने वाली प्रोडक्ट वाली कंपनी में। दोस्तों कोई भी बिजनेस जो है ना वो छोटा नहीं है, सभी बिजनेस के टेक्निक्स होने चाहिए। कोई भी बिजनेस कहीं भी कैसे चलता है। एक कंपनी है जो कि तंबाकू से बने हुए प्रोडक्ट को बेचती है। एक फिर हमने ऑलरेडी स्टडी किया था जिसका नाम गोल्ड फ्राई फ्राई करके थी, जिसका कारोबार तंबाकू काटने से स्टार्ट होता है और कई गुना इंक्रीज कर जाता है। और ऐसे ही एक कंपनी जिसका नाम वीएसटी इंडस्ट्रीज़ नाम निकल के आता है, जिसका स्टॉक रेट छोटा मोटा नहीं है, नियरली और नियर अबाउट द चार हज़ार के आसपास का स्टॉक है। और ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में नियरली एक परसेंट आसपास गिरा था स्टॉक में। क्या है इसका मार्केट में रिएक्शंस, क्योंकि इसका रिजल्ट भी पब्लिश हो चुका है, हम रिजल्ट के बाद के एनालिसिस कर रहे हैं अभी, और साथ में जानने की प्रयास करते हैं इसका स्टॉक में जो अभी ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है टेक्निकल चार्ट में, ऐसा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है कि स्टॉक थोड़ी सी हल्की हो सकता है, जो यहाँ से आ, आगे का मोमेंटल जंप करे, ऐसा लगता है देखने से चार्ट बेसिस पे। इसको और समझने के लिए हम चलते हैं इसके वेबसाइट्स पे देखते हैं जो कि टोबैको और उससे बनाने वाले प्रोडक्ट जिसमें सिगरेट भी शामिल होता है वो काम करती है। आ, कहते हैं टोबैको एंड टोबैको प्रोडक्ट पे काम करती है कंपनी। इसकी बावन वीक की हाई की बात करेंगे तो तैंतालीस सौ अट्ठाईस पे था, और इससे देखने से पता चलता है जब रिसेंटली इसने बावन वीक हाई को ब्रेकआउट करके थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। बावन वीक की लो की बात करेंगे तो इकतीस सौ पचास साठ के आसपास मानती हैं। और तो ये देखिए इसका जो रेंज निकल के आता है ना, ये स्टॉक बड़ा हैवी स्टॉक। सोचिए तंबाकू और उससे बने हुए प्रोडक्ट बेच के कंपनी इतनी बड़ी एसेट्स खड़ी कर लेती है, इतनी बड़ी कहते हैं कॉरपोरेट संसार खड़ी कर, करना। तो कोई भी बिज़नेस कहीं भी हो सकती है। आ, मैं एक बिज़नेस पर्पस के लिए कह रहा हूँ, क्योंकि एक चीज़ देखने में आती है हमेशा, जो स्टॉक मार्केट की जो चीज़ें हैं जहाँ पे सबको ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स बनाया जाता है, यहाँ पे आ, देखना बड़ा आसान है, समझना आसान है, लेकिन एक्चुअल में प्रॉफिट कमाना कितना आसान है वो आप अच्छे से जानते होंगे, मैं उसमें कुछ आगे नहीं कह सकता। तो चलते हैं इसमें देखते हैं फेस वैल्यू दस रुपये का और स्टॉक चार हज़ार से ऊपर का ट्रेड कर रहा है। आ, कंपनी क्या करती है, इंडस्ट्रीज सिगरेट एंड तम्बाकू प्रोडक्ट बनाती है, जो कि बीएसई पे डेटा है। एक साल के डेटा में हमें ऐसे देखने को मिला कि स्टॉक ने एक साल के दौरान नियरली मैं इसको कंपेयर करूं बत्तीस सौ से स्टॉक चालू होता है और ये करीब चार हज़ार पे जाता है। तो नियरली मैं बत्तीस सौ के हिसाब से इसको तीस परसेंट के आसपास लेके चलूँ तो तीस या नब्बे नौ सौ के आसपास निकलती है प्लस समथिंग, अर्थात तीस परसेंट का उछाल आती है। मैं इसको सिंपल स्टडी से समझूँ तो आ, इसको, लेकिन बैच में बीच बीच में कई बार इसमें आ, अच्छे खासे जंप देखने को मिला, लेकिन जितनी जंप जाती है उतनी गिरावट आती है। मार्केट का रिएक्शन हो सकता है क्योंकि मार्केट में ये मार्क ये स्टॉक मार्केट है जहाँ पे दिखावे बहुत ज़्यादा हैं और इस दिखाने के दिखावे और दिखने के चक्कर में ना लॉस भी होता होता है, इसलिए पहले अवेयर होना ज़रूरी होता है। पाँच दिन के चार्ट में देखने में नज़र आता है स्टॉक में बैक टू बैक जंप लगा रही है। एक दिन के एक महीने के चार्ट में बैक टू बैक जंप लगा रही है। दोस्तों कोई भी स्टॉक के प्रति कोई भी रिकमेंडेशन, एडवाइस या कमेंट्री नहीं है मेरी तरफ से, कम्प्लीटली लर्निंग पर्पज़ के लिए है। तीन महीने के चार्ट में देखूँ तो कोई भी प्रमोशंस भी नहीं है। तीन महीने के चार्ट में देखूँ तो इस स्टॉक में हम बैक टू बैक जो है एक स्टेबिलिटी नज़र आती है, जो स्टेबिलिटी में इसको बॉर्डर क्रॉस करूँ तो पैंतीस सौ छत्तीस सौ के आसपास रेंज निकल के आता है। लेकिन रिसेंटली कुछ दिनों से इसका जो रिजल्ट का पार्ट आया उसके बाद स्टॉक ने भागना चालू किया, वो भी हम जानेंगे रिजल्ट की पार्ट को। छः महीने के चार्ट में ये बैक टू बैक इंक्रीज का रिएक्शंस है, एक साल में तो अच्छा अच्छा खासा रिएक्शंस कर रखा है स्टॉक में। अब इस स्टॉक में क्या ऐसा निकल के आया, हम अनाउंसमेंट में देखें तो कंपनी ने डिविडेंड पे किया है, कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आ चुका है। सबसे पहले बात करते हैं कंपनी के डिविडेंड की पार्ट की। अब देखिए कंपनी का डिविडेंड तगड़ा है, डेढ़ सौ रुपये के आसपास का, चार हज़ार के आसपास का स्टॉक ट्रेड होता है और नियरली डेढ़ सौ रुपये का डिविडेंड देता है। तो यहाँ पर ये जो डिविडेंड का पार्ट पार्ट है वो भी अच्छा इसलिए लग रहा है क्योंकि फेस वैल्यू के बेसिस पे देखें उसको, दस रुपये के फेस वैल्यू तो नियरली कितना हो जाता है, अब काफ़ी परसेंटेज हो जाती है। इसको दूसरी तरफ से देखें तो रिजल्ट के पार्ट में तो मार्च के रिजल्ट में जो निकल के आया, जो कि रिवेन्यू का पार्ट है, जो पिछले सितंबर से चार सौ अड़सठ करोड़ से चेंज होकर चार सौ सात करोड़ के आसपास के इसमें इंक्रीज होता है रिवेन्यू पार्ट में। नेट प्रॉफिट का पार्ट में काफ़ी इंक्रीज होता है, करीब तिरपन करोड़ का पहले था और अट्ठासी करोड़ का होता तो करीब करीब पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट इंक्रीज कर जाता है, जिसकी वजह से जो देखें नेट प्रॉफिट मार्जिन तो वो करीब ग्यारह बारह परसेंट से चेंज होकर केवल अट्ठारह परसेंट पर चली जाती है। यहाँ पे अच्छी तगड़ी जंप हो रखी है जो नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो, आ, जिसकी वजह से ई जो आर ओ ई है वो भी पच्चीस परसेंट से थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा डाउन साइड देखने को मिली है, चौबीस पॉइंट जीरो आठ के आसपास रही है। आ, इसमें क्वार्टरली टू क्वार्टरली का देखें कंपेयर करते हुए तो ये नंबर कंसोलिडेटेड के हिसाब से देखें तो कंसोलिडेटेड के हिसाब से यहाँ पे कोई डेटा है नहीं, स्टैंड लोन के हिसाब से ही देखें तो डेटा ये निकल के आती है जो कंपनी का जो सेल्स रिवेन्यू रहा है वो हर क्वार्टर के बेसिस में क्वार्टर टू क्वार्टर में इंक्रीज करके दिखा है। जैसे मैं कुछ कम देखूं, जून में 333 करोड़ से सितंबर 350 करोड़ होता है, दिसंबर 363 करोड़ होता है और मार्च 375 करोड़ होता है। ये एक एवरेज हिसाब से इंक्रीज कर रहा है। जबकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को देखूं तो 32%, 23% और 20%, रिसेंटली 26% के आसपास रहा। तो ये भी थोड़ी सी पॉजिटिव रहा है, पिछले क्वार्टर से अच्छा परफॉर्मेंस रहा, उससे पिछले से अच्छा रहा, ये अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। लेकिन नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो भी बैक टू बैक काफ़ी ग्रोथ किया है। कभी आ, इसका 105 करोड़ भी हुआ था, 113 करोड़ भी हुआ था, लेकिन रिसेंटली इसमें संतानवे करोड़ का, तो थोड़ा सा प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में एक कम डाउन देखने को मिला है, थोड़ा सा डाउन साइड देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नियरली 88 करोड़ के आसपास आती है टोटल। इससे पहले यदि और भी कुछ कम पीरियड का देखूँ तो कभी एक 92 के आसपास आया था, बाद में जब इसमें देख देखने को इस पूरे साल में देखने को यदि मिलता है नेट प्रॉफिट, तो सबसे ज़्यादा नेट प्रॉफिट यहीं पे देखने को मिलता है, 84 करोड़, 76 करोड़ और 54 करोड़ और 88 करोड़। ये यहाँ पे पॉजिटिवली लगता है, जिसकी वजह से जो ईपीएस है, ईपीएस इन द ईयर वो संतावन रुपये के आसपास पहुँच जाता है। तो ये भी इसकी बेस्ट ऑप्शन है कंपनी के लिए। शेयर होल्डिंग वाला पैटर्न देखें तो शेयर होल्डिंग वाले पैटर्न में क्या निकल के आता है, मार्च में बत्तीस परसेंट के आसपास की होल्डिंग प्रमोटर के पास है और रेस्ट जो है नियरली अड़सठ परसेंट के आसपास पोजीशन पब्लिक के पास है। तो पब्लिक के पास जो पोजीशन है उसमें क्या लगता है, कोई बड़े इन्वेस्टर भी हैं, तो ये ऑब्वियसली इस पर बड़े इन्वेस्टर्स हैं। इसमें देखने को आता है जो एफ आई भी करीब एक परसेंट से ज़्यादा की पोजीशन में है। इसमें एफ आई में कोई बड़ा नाम निकल के तो नहीं आता, आ, लेकिन यहाँ डी आई की बात करें तो डी आई पंद्रह परसेंट, सोलह, साढ़े पंद्रह परसेंट में आ, सबसे बड़ा पहला नाम एस बी आई का, एच डी एफ सी का आता है, इनके पास साढ़े चार परसेंट की, एस बी आई के पास करीब साढ़े सात परसेंट की। मतलब ये जो बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं इनको ये पता है जो, जो मार्केट में इसकी जो रेंज निकल के आती है वो ये निकल के आती है जो इस प्रोडक्ट में जो तम जो टोबैको वाली प्रोडक्ट है, तंबाकू वाली प्रोडक्ट है, इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन और इंक्रीज ही करता है, क्योंकि सिगरेट्स वगैरह का ज़्यादा सेल्स चलती रहती है, जबकि ये सब हानिकारक चीज़ों में आती है। उसके बाद में देखिए डीएसपी का कुछ इन्वेस्टमेंट था, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे डीएसपी का नहीं दिख रहा। डीएसपी के हो सकता है कहीं अपने अपने ऑफसेट के किया हो या किसी के पास सेट किया हो। The new India insurance company के पास 1.151 और एक्सिस म्यूचुअल के फंड के पास भी नियरली है। अब एल एन टी म्यूचुअल फंड कभी हुआ करता था, फिलहाल यहाँ पे नहीं दिखने को आती है। तो यहाँ पे जितने एफ डी आई हैं वो भी एक पॉजिटिवली हैं। इधर पब्लिक के पास देखें तो एक बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी का नाम आता है जिसके पास 25% की होल्डिंग है, वो bright star investment private limited. ये ऐसा तो नहीं है इनके प्रमोटर्स ग्रुप की कंपनियां हैं या बड़ी कुछ इन्वेस्टमेंट कंपनियां हैं जिनको जिनका इसी कंपनी में ही प्रमोशंस के प्रति इनके कंपनी में स्टेक लगा के बैठे हुए हैं बस।
जिनकी पोजीशन करीब छब्बीस परसेंट के आसपास निकल के आती है। ऐसे दूसरा नाम डेरिव ट्रेडिंग एंड रिसोर्ट, जिनके पास भी साढ़े चार परसेंट के, हो सकता है इंटरनल कंपनियां इनकी हो सकती है। एक और ना एक इंडिविजुअल का नाम निकल के आता है जिनके पास कुछ होल्डिंग है। तो इसका पोजीशन देखें यदि पब्लिक बाइज और एफ डी आई बाइज, तो ये दोनों पोजीशन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पोजीशन दिखते हैं, नजर आते हैं। तो लास्ट की पार्ट करें एनालिसिस में, जिसमें स्टॉक की बात करने वाले थे, क्योंकि दोस्तों मैं ये बात हमेशा कहता हूँ, तो ये जो चैम्बर ऑफ चेंज है परसेंटेज जो हम अभी डिस्कस करेंगे, ये ईयर टू ईयर के हिसाब से बियर और बुल मार्केट के हिसाब से चेंज होता रहता है। यदि उस टाइम पे बियर मार्केट थी, आज के टाइम में बुल मार्केट हो गई, तो ऑब्वियसली इसमें काफ़ी का ग्रोथ दिखेगा। पहले कभी इसमें उस सेम पीरियड में आज से दस साल पहले या से पाँच साल पहले या तीन साल पहले, उस पीरियड में ये यदि मार्केट में बुल मार्केट था, आज ये बियर मार्केट हो गया, तो ऑब्वियसली इसकी डेटा जो है निगेटिव दिखेगी। इसलिए दस साल से देखूँ तो इसका एक सौ पाँच परसेंट चेंज है, पाँच साल में अट्ठारह परसेंट, तीन साल में नियरली पच्चीस परसेंट के आसपास, दो साल में पच्चीस परसेंट, एक साल में बाईस तेईस परसेंट के आसपास, छः महीने में करीब पच्चीस परसेंट के आसपास। तो यहाँ पे थोड़ा सा और जंप देखने को मिला और रिसेंटली अभी और जंप देखने को मिल रहा है, क्योंकि रिजल्ट के पार्ट के बाद तीन महीने में करीब सत्तर तेरह परसेंट के आसपास, एक महीने में करीब तेरह परसेंट और नियरली दो सप्ताह में आठ परसेंट से ज़्यादा और एक सप्ताह में one point four eight percent के आसपास का स्टॉक में रिएक्शन हो चुका है। तो ये इसके लिए जो था परफॉर्मेंस लेवल्स था वो काफ़ी बेटर लगा है। आ, इसका पोजीशंस भी जो डी आर एफ आई का लगा है वो भी ठीक है और यहाँ पे फंडामेंटल्स भी इसके स्ट्रॉन्ग में है, जबकि सेल्स और बाकी जो परसेंटेज था कई गुना इंक्रीज करता है। तो ये इसके लिए था। इसके पीयर्स कंपनी की बात करेंगे, जहाँ पे इसका पहले एनालिसिस की पार्ट देखें तो कंपनी कहती है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसमें कंपनी डेट्स फ्री है, कंपनी के पास कोई डेट्स नहीं है। डिविडेंड यील्ड थोड़ा सा इसमें कम लगता है जो कि थ्री पॉइंट टू परसेंट के आसपास है। आ, जो गुड रिटर्न ऑन इक्विटी पे है, जो कि ट्रैक देखो तीन साल का, तो नियरली अट्ठाईस उनतीस परसेंट के आसपास आती है, जो यहाँ पे देख देखती है। और जो कहती है डिविडेंड का पार्ट वो भी करीब इकहत्तर परसेंट के पास हेल्दी डिविडेंड का पार्ट निकल के आता है। आ, ये सब तरह से इसमें देखें तो यहाँ पे प्रमोटर्स ने होल्डिंग इज़ लो थर्टी टू परसेंट से कम किया है, आ, जो कि एक दर्शाता है। आ, दूसरा चीज़ देखें पीयर्स वाली कंपनी में जो कि आईटीसी है, गुड फ्रे पे हमने फ्राई पे हमने ऑलरेडी स्टडी कर रखा है, वो मेरे लिंक में जाके आप देख सकते हैं। वीएस पे हमने स्टडी किया और एनटीसी इंडस्ट्रीज पे हम स्टडी करेंगे टाइम मिलने पे। तो इस सबकी देखें तो पी रेशियो की बात करें तो नियरली सबसे बेटर परफॉर्मेंस एनटीसी का लगता है, इंडस्ट्रीज का जो कि ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो नियरली सबसे अच्छा इसी का दिखता है जो कि three point two three point seven two के आसपास वी vst Industries का लगता है। आ, ये तो इस लेवल पे ये सेक्टर वाइज भी परफॉर्मेंस कर रहा है अच्छा, और कंपनी की परफॉर्मेंस तो बेटर लगी रही, जिसकी वजह से स्टॉक का काफ़ी चार हज़ार से ज़्यादा का ट्रेड कर रहा है। और आगे कितना मोमेंटल होगा वो भी इस चार्ट के हिसाब से देखें तो अभी इसका मोमेंटल्स और आगे की तरफ रिएक्शन हो सकता है। नियरली ये फिफ्टी टू वीक्स हाई को ब्रेकआउट करने की फिराक में होगा, बयालीस सौ तैंतालीस सौ के आसपास जाने की उम्मीद लेके बैठा हुआ, जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट में ट्रेंड चल रहा है। आ, दोस्तों video अच्छा लग रहा हो तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much for joining here. Completely जो लर्निंग पर्पज़ के लिए था।